A very good afternoon to all of you. आज हम कॉल फॉर केयर में बात करेंगे Restless LegsSyndrome के बारे में, यानी कि आरएलएस के बारे में। इसमें एक अजीब सी बेचैनी होती है आपके पैरों में, कभी-कभी बहुत ज़्यादा चलने को मन करता है, कभी-कभी आप बिल्कुल चल नहीं पाते, मन करता है कि सिर्फ रेस्ट करें। आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए साथ-साथ आपको ये बताने के लिए कि आरएलएस से यानी Restless LegsSyndrome से आपको कैसे आराम मिल सकता है आप ही के बॉडी में मौजूद प्रेशर पॉइंट्स के जरिए, हमारे साथ हमारे acupressure expert Doctor Ajay Mishra इस वक्त मौजूद हैं। Doctor Ajay, welcome to the show.
Thank you, नमस्कार।
अब जैसे कि मैंने कहा कि पैरों में एक अजीब सी बेचैनी होना, कई बार गुदगुदी लगती है कि हो रही है, हम चल नहीं पाते, खड़े नहीं हो पाते, ठीक से बैठ भी नहीं पाते, क्योंकि अजीब सा बेचैन होता रहता है मन भी, साथ साथ पैर भी।
हम्म हम्म।
क्यों होता है ऐसा?
ये नर्व की प्रॉब्लम है और नर्व में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आए जैसे पूरी सप्लाई पैर को अगर नहीं मिले तो होगा क्या कि जैसे आप लेट गए तो लेटने के बाद पैर में दर्द भी नहीं हो रहा है और अच्छा भी नहीं लग रहा, गुदगुदी सी महसूस हो रही है।
जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो आप कभी पैर को दबाते हैं, कभी मोड़ते हैं, कभी टेढ़ा करते हैं, फिर कभी टहलने लगते हैं उठ करके।
जी।
और दिन में ऐसी हालत हो जाती है जैसे आप कहीं बैठ गए तो अब मन कर रहा है बैठे ही रहो, उठो मत, सो जाओ। या अगर वॉक कर रहे हैं तो लग रहा है थोड़ा और चलने तो शायद पैर ठीक लगने लगे।
जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
इस तरीके की स्थिति हो जाती है।
कई बार ज़्यादा वजन रखने से, कई बार अगर हम पिलो लेकर भी बैठ जाते हैं, अ, घंटों तक एक ही पोस्चर में, तो मुझे लगता है इस तरह की प्रॉब्लम आ सकती है, राइट?
हाँ हाँ। वो जो है वो तो थोड़ी देर के लिए आता है कि आपका हाँ थोड़ा नमनेस आ जाती है, फिर जब वो खुलता है तो झंझनाहट महसूस होती है।
हम्म, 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 टेम्परेरीली। हाँ। हम्म, ये तो है ये फैक्टर कि क्यों होता है ऐसा। कुछ और भी इंटरनल फैक्टर्स इससे रिलेटेड हो सकते हैं कि कुछ एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से हो।
इसमें सिर्फ नर्व नर्व की प्रॉब्लम है और दूसरा आयरन के कमी से भी हो जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
कभी-कभी आयरन इनटेक आपका अनयूजुअल हो जाए, बहुत ज़्यादा ले लिया या बहुत कम हो गया आयरन इनटेक, तो ब्रेन को जब सप्लाई प्रॉपर आयरन की नहीं हो पाती है तो डोपामाइन ठीक से नहीं बनता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो जो पैर की या हाथ के बॉडी में कोई भी एक्टिविटी है वो डोपामाइन करता है, तो उसी की वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है।
हम्म। हम्म, हम्म। चलिए Doctor अजय अभी और जानेंगे इस प्रॉब्लम के बारे में, लेकिन उससे पहले बात करते हैं रिया के साथ। जी Riya. Hello Riya, good afternoon.
Hello, good afternoon ma'am.
बताइए क्या पूछेंगी?
Ma'am मुझे Doctor साहब से ये पूछना है
हम्म।
अ, कि मेरे मदर को जो थर्टी एट इयर्स की हैं, उन्हें शुगर और थायराइड है और उनके पैरों में और उनके बाजुओं में बहुत दर्द रहता है।
जी। हम्म।
उसके लिए कोई
हम्म। आप कितने सालों की हैं?
मैं इलेवन इयर्स की हूँ।
11 इयर्स की हैं। सच अ कंसर्न डॉटर अपनी मदर के बारे में जानना चाहती हैं, किस तरह से उन्होंने इनकी प्रॉब्लम से बाहर निकल सकती हैं वो।
डायबिटीज़ के लिए आप तीन पॉइंट याद रखिए कलर से, वो है दोनों इंडेक्स फिंगर पे आप करेंगे, एक दो और पीछे की तरफ यहाँ पर ये तीन, ये डायबिटीज़ के लिए हो जाएगा। तो इसको अगर आप रेगुलर लगा रहे हैं तो धीरे धीरे जो शुगर लेवल है वो नॉर्मल होने को आता है। और जैसे जो परहेज़ है वो तो आप करेंगे, उसके साथ साथ आप वॉक ज़रूर करें, सुबह की वॉक इसमें मस्ट है।
हम्म हम्म हम्म।
इसके बाद जो हाथों पैरों में दर्द की बात की है तो वो बेस्ट है कि आप अंगूठे में यहाँ पे खूब अच्छे से उनको मसाज करें यहाँ पर।
हम्म।
और जो सेंटर लाइन है इसी पर चाहें तो लाइट ब्लू कलर से एक लाइन बना दें सेंटर में, तो एक ये लाइन बन जाएगी तो आपका गर्दन का दर्द जो हाथों में दर्द आ रहा है वो ठीक होगा।
हम्म। हम्म।
इसके बाद जो नीचे है ये दो दो उंगली अलग करके बीच की चैनल पे वह यहाँ पर भी एक लाइट ब्लू कलर की लाइन लगा दें तो जो पैरों की प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगी।
हम्म।
और लाइट ब्लू कलर की यहाँ लाइन बना देने से जो नर्व की प्रॉब्लम है पैर की वो ठीक हो जाती है।
हम्म।
तो जो हम आरएलएस की बात कर रहे हैं आज, उसमें भी फ़र्क आ जाता है।
चलिए, तो रिया बेटा उम्मीद करते हैं, I hope कि आपने सारे पॉइंट्स देख लिए होंगे। अपनी मम्मा को आराम से बैठकर पॉइंट्स बताइएगा जिससे उनका प्रॉब्लम काफी हद तक कम हो जाएगा। अभी बात करेंगे बबीता के साथ। जी Babita.
Hello, good afternoon.
Hello, good afternoon Babita ji.
जी, मेरे को दो तीन चीज़ें क्लियर करनी है Doctor साहब से।
हम्म।
एक तो मुझे इनका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है
Thank you.
Thank you so much for the appreciation. बताइए।
और हमें बहुत आराम भी मिलता है इनके पॉइंट से।
जी।
और एक मेरी बेटी के नाक पे थोड़े ब्लैकेट्स हो रहे हैं, वो मुझे भी होते हैं वैसे।
हम्म।
और एक ये पिछले हफ्ते इन्होंने जो आटन के बारे में पॉइंट्स बताए थे वो मैं लगा रही हूँ, उनका एक काफ़ी सारे आटन है तो उनमें एक में दर्द ज़्यादा बढ़ा है, तो क्या ये सही है?
हम्म।
और एक बार लगा
किसके बारे में पॉइंट्स देना चाहती हैं?
आटन जो पैर में कॉर्न होते हैं।
ओके, अच्छा, ओके। पैर में जो कॉर्न्स हो जाते हैं उसके आपने पॉइंट्स बताए थे, ये दोबारा से जानना चाहती हैं वो पॉइंट्स।
उन पॉइंट्स पे जैसे आप बता रहे हैं जिसमें पेन बहुत ज़्यादा है, तो जिस पे भी पेन बहुत ज़्यादा हो वहाँ ज़रूर लगाएं, क्योंकि पेन ही हमें बताता है कि वो एग्जैक्ट पॉइंट है।
हम्म।
तो जहाँ जहाँ पे ऐसे गांठें बनी हुई हैं पैर में उसको आप रेड कलर से कलर कर लें और इसको कर, जहाँ पे पेन ज़्यादा है वहाँ भी कर लें, बिल्कुल ठीक रहेगा।
ओके, इन्होंने कहा कि इनकी बेटी के साथ साथ इनके भी नोज पे काफ़ी ब्लैक हेड्स हैं, तो कोई प्रेशर पॉइंट्स इसके लिए भी हो सकते हैं।
ब्लैक हेड्स के लिए बेस्ट है कि आप अपने अंगूठे पर ये ठीक इस जगह पर लाइट ब्लू कलर ऐसे लगा लें। इसको डेली सिर्फ एक घंटे के लिए लगाएं, ये ठीक हो जाएगा। सुबह सुबह अगर आप उठ करके इसको एक घंटे के लिए लगा लेते हैं तो बेस्ट है।
चलिए, डेली सिर्फ एक घंटे के लिए लाइट ब्लू कलर अप्लाई करना है आपको भी और आपकी बेटी को भी। लेफ्ट हैंड के थंब पर आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अभी बात करेंगे रेखा के साथ। जी रेखा।
हाँ, मैं रेखा बोल रही हूँ देहरादून से।
नमस्कार रेखा जी, बताइए।
मेरे तीन क्वेश्चन हैं और मैंने पहले Doctor साहब से यूरिन इन्फेक्शन के लिए पूछा था, वो मैं पॉइंट लगा भी रही हूँ, लेकिन कल मुझे फिर प्रॉब्लम शुरू हुई और एक्यूट में हुई।
हम्म। जी। हम्म। ओके।
तो Doctor साहब से पूछना है मुझे कि वही पॉइंट लगाती रहूँ या मेथी की पट्टी रात में लगा लूँ वहीं पर।
क्या आपको उन पॉइंट्स से आराम मिल रहा था?
हाँ, आराम मिल रहा था।
ओके, और आपकी उम्र कितनी है?
मेरी साठ साल उम्र है और ये मुझे चौदह पंद्रह साल से ये प्रॉब्लम है।
ओके।
दूसरा
पिछले 14-15 सालों से यूरिन इन्फेक्शन है। इन्होंने कहा कि आपके पॉइंट्स लगा रही हूँ, उससे आराम भी है, लेकिन एकदम फिर से कल फिर ये प्रॉब्लम हुआ और बहुत ज़्यादा एक्यूट हुआ। तो क्या कोई और भी पॉइंट्स हो सकते हैं या फिर इनको रात में मेथी की स्ट्रिप लगानी चाहिए?
अगर आप दिन में कलर्स लगा रहे हैं तो और कुछ रात को मेथी की स्ट्रिप बांधने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए।
हम्म।
दूसरा ये है कि ज़रूरी नहीं है कि ये इन्फेक्शन हो, अगर कल दोबारा बर्निंग हुई है तो ये किसी और कारण से भी हो सकता है।
हम्म।
आप पानी थोड़ा ज़्यादा पी लीजिए, वो ठीक हो जाएगा। ये कलर अगर लग रहे हैं तो ये दोबारा होना नहीं चाहिए।
चलिए, तो इन्हीं कलर्स का आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकती हैं। हो सकता है कुछ और इंटरनल प्रॉब्लम की वजह से ऐसा हुआ हो, तो टेस्ट कराना ज़्यादा बेहतर होगा। अभी बात करेंगे एक और कॉलर के साथ, ज्योति हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। जी ज्योति।
नमस्कार Doctor.
नमस्कार।
नमस्कार, बताइए।
Doctor मेरी एज है फोर्टी सिक्स। आजकल मेनोपॉज चल रहा है जिसमें मेरे को खूब पसीने आते हैं और पंजों में बहुत दर्द होता है।
हम्म।
साथ ही साथ मेरी लोअर बैक पेन बहुत करती दर्द करती है और साथ राइट I बहुत पेन करती है।
हम्म।
Doctor ने बोला कि अपना थायराइड, शुगर और साइनस का टेस्ट कराइए।
हम्म।
सब करा लिए, सब ठीक है, पर दर्द नहीं जा रहा।
हम्म। ओके, लोअर बैक पेन हो रहा है इनको, और भी कुछ जानना चाहती हैं?
मेनोपॉज है, खूब पसीने आते हैं और पंजों में बहुत दर्द करता है।
हम्म। खूब स्वेटिंग होती है, पंजों में दर्द होता है, लोअर बैक पेन में दर्द होता है, राइट साइड की आई में दर्द होता है। क्या ये चारों प्रॉब्लम्स इंटर रिलेटेड हो सकती हैं?
ये एक ही प्रॉब्लम है सब मिला करके और ये मेनोपॉजल सिंड्रोम में आएगा।
जी।
और इनका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत ईजी है, वो मैं आपको बताता हूँ। आप अभी से लगाना शुरू करेंगे, एक दो घंटे के बाद से ही आपको फ़र्क दिखने लगेगा।
जी।
और उसमें राइट हैंड में आप इंडेक्स फिंगर पर दो रेड डॉट ऐसे लगा लें, एक यहाँ कॉर्नर में और ये इस जॉइंट से थोड़ा नीचे रहता है।
हम्म।
इसके बाद लेफ्ट में मिडल फिंगर में आपको ट्रीटमेंट करना है और वो एक डॉट एकदम सेंटर में, इस लाइन से ऊपर सेंट्रल लाइन पर, एक ठीक उसके बगल में, ये दो डॉट ब्लैक, तो दो रेड डॉट और दो ब्लैक डॉट इस तरीके से अगर आप लगाते हैं तो किसी को भी मेनोपॉजल सिंड्रोम की प्रॉब्लम हो, उसमें हॉट फ्लशेज आते हैं, बंद कमरे में घबराहट होती है, बाथरूम में भी कोशिश ये करते हैं कि दरवाज़ा खुला रहे, बंद ना करें, काफ़ी घबराहट होने, भीड़ में जाने में घबराहट, मार्केट में जाने में घबराहट होती है, तो इसको अगर आप लगा के रखेंगे एकदम ठीक हो जाएगा।
हम्म। जी। जी। चलिए अभी हम एक और कॉलर के साथ बात करेंगे। सुमन है हमारे साथ फोन लाइन पर। जी सुमन। हेलो सुमन,
हाँ जी, मैं बोल रही हूँ।
good afternoon.
Good afternoon ma'am, मेरे को सर से मैम मेरे को Doctor साहब से ये पूछना था, एक तो मेरे पैरों में घुटने के निचले हिस्से में पंजों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, मैं थोड़ा सा भी कुछ काम करती हूँ तो बहुत जल्दी थक जाती हूँ।
बताइए क्या सवाल है आपका? जी। हम्म।
दूसरा मुझे सर में माइग्रेन बहुत ज़्यादा रहता है, मतलब हर हर दो तीन दिन में मुझे थोड़ा सा भी रेस्टलेस हो जाती हूँ तो मुझे सीधा माइग्रेन बन के और तीन चार दिन तक बहुत दर्द रहता है।
आपकी उम्र कितनी है?
प्लस मेरे मेरी एज थर्टी थ्री है मैम और मेरे को मेरे बाल भी बहुत कम हो गए हैं सर में, एकदम जैसे स्किन नज़र आती है बालों की।
हम्म। ओके, क्या हो सकता है आपके तीनों प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन जरूर बताएंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद तो जुड़े रहिए हमारे साथ।
तो मैम।
हम अभी हाजिर होते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद।
स्टडीज ऐसा कहती हैं कि अप्रॉक्सीमेटली 45% यानी 45% लोगों में आरएलएस यानी रेस्टलेस लेग सिंड्रोम का प्रॉब्लम 20 साल की उम्र के बाद ही शुरू होता है। ब्रेक में जाने से पहले Dr.Ajay हमसे सुमन ने सवाल किया कि उन्हें माइग्रेन का प्रॉब्लम है बहुत एक्यूट वाला, और दूसरा उनके पंजों में घुटनों से नीचे काफ़ी दर्द होता है। उनकी एज है 33 ईयर्स, साथ साथ अभी से उनके बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि काफ़ी ज़्यादा पोर्शन में बिल्कुल बाल नहीं है उनके सर में, तो क्या कर सकती हैं वो?
हाँ, इसके लिए जैसे पैर के नीचे, घुटने से नीचे और पंजों तक जो दर्द हो रहा है, उसके लिए आप अपने मिडल फिंगर में बीच वाले जॉइंट से ऊपर तक खूब अच्छे से अगर प्रेशर दें यहाँ पर तो आराम मिल जाएगा।
हम्म।
इसमें एक पॉइंट ये है कि आप यहाँ पर एक रेड डॉट लगा लें मिडल फिंगर में दोनों हाथों पर, तो जो पेन है वो निकल जाएगा।
हम्म।
और इसको रेगुलर कर लें और कुछ दिनों तक आपको लगातार ये करना पड़ेगा, तब ये ठीक होगा। दूसरा, जो बाल झड़ने की बात है, उसमें आप अपने लेफ्ट थंब पे येलो कलर इस तरीके से बॉर्डर लाइन पे लगा दें। एक दिन येलो और एक दिन ब्लैक कर सकते हैं, या फिर आप एक अंगूठे पर नेल के बॉर्डर पे येलो कर लें और दूसरे पर आप ब्लैक लगा लेंगे, तो धीरे-धीरे देखेंगे ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। और बरसात के मौसम में थोड़े बाल ज़्यादा झड़ते भी हैं, जिससे ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए, वो आगे चल के ठीक हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप ये लगाना शुरू करिए, ठीक हो जाएगा।
या एग्जैक्टली, अगर थोड़े से भी बाल हमारे टूटने लगते हैं, ब्रेकेज होती है, तो हम अक्सर घबरा जाते हैं, तो उसमें घबराने की बात नहीं है।
हम्म,
इनका जो तीसरा प्रॉब्लम है उसके लिए क्या कर सकती हैं?
माइग्रेन की बात है, तो माइग्रेन के लिए राइट इंडेक्स फिंगर में इस जॉइंट से थोड़ा सा नीचे यहाँ पर एक रेड डॉट लगा लें, और इसके बाद लेफ्ट में मिडल फिंगर में ये ब्लैक डॉट लगा लें यहाँ पर। तो राइट में इंडेक्स में रेड हो गया, लेफ्ट में मिडल में ब्लैक हो गया। इसके बाद मिडल में ही दोनों हाथ के मिडल फिंगर में इंडेक्स फिंगर के साइड इस तरीके से दो ब्लैक डॉट लगेंगे, एक के साथ में और एक यहाँ पर। ये अगर रेगुलर आप करते रहें तो जो माइग्रेन की प्रॉब्लम किसी को भी हो, कितनी भी पुरानी हो, कितने भी सालों से हो रही हो, उसमें आराम आता है। माइग्रेन के साथ साथ और भी जो प्रॉब्लम आती है वो भी इससे ठीक हो जाएंगी।
ओके, अभी हम बात करेंगे उषा के साथ फोन लाइन पर। जी Usha,
Good afternoon ma'am.
Good afternoon Usha, बताइए।
मैम मुझे Doctor साहब से पूछना था कि मुझे एस एल ई की बीमारी है, उसका प्लीज़ कोई प्रेशर पॉइंट बता दें। और इस समय मुझे किडनी की भी प्रॉब्लम हो गई है, यूरिन में बहुत ज़्यादा मुझे प्रोटीन की मात्रा आती है, इसकी भी बहुत समस्या हो गई है।
ओके, पहला प्रॉब्लम आपने क्या बताया?
एस एल ई बोला।
ओके, एस एल ई का प्रॉब्लम है, इन्हें क्या कर सकती हैं अभी?
किडनी की बीमारी है।
ये सीरम ल्यूपस एरिथमेटस है और इसके लिए आपको दोनों छोटी उंगली में बीच वाले जॉइंट पर एक दिन आप लाइट ब्लू कलर से चारों तरफ कलर कर लीजिए, और एक दिन ब्लैक से कर लीजिए।
जी।
ये आपको रेगुलर करना होगा और किस एरिया में कहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट आया हुआ है वो अगर आप बाद में बताएं तो फिर और स्पेसिफिक ट्रीटमेंट भी आपको देंगे। और साथ में आप थोड़ा नमक मिर्च का सेवन अपने खाने में कम कर दें तो वो बहुत आराम मिलेगा आपको।
कम से कम करें। चलिए अभी बीना हमसे फोन लाइन पर बात करेंगी। जी Beena, good morning, good afternoon, I am sorry.
hello. जी मेरी मेरी है एट ईयर की।
हम्म, बताइए क्या पूछेंगी? हम्म,
उसकी ना गर्मियों के दिनों में नोज़ से ब्लीडिंग होने लगती है और लेफ़्ट साइड की नोज़ से ब्लीडिंग होती है।
ओके, एट इयर्स की बेटी है इनकी, और अक्सर बच्चों में देखा जाता है कि नक्सीर जिसे हम कहते हैं कि नाक में से खून निकलना गर्मी के मौसम में ऐसा प्रॉब्लम होता है, तो कैसे ठीक कर सकते हैं?
देखिए, गर्मियों में जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं और जो धूप के कारण या गर्मी के कारण आ रही है, तो पहले तो उससे बचाव करना चाहिए हमें। और बचाव के लिए अपने लेफ्ट थंब पे एक, दो और तीन डॉट इस तरीके से आप ब्लैक लगा करके रखें।
जी।
इसको रेगुलर अपने आदत में डाल लीजिए कि जब भी कभी किसी को जिसको गर्मी में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती हो तो ये ज़रूर करें, जिसमें नक्सीर की भी एक बात आ जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा, जब नक्सीर फूट गई है और ब्लीडिंग हो रही है या लगातार गर्मियों में ऐसा होता ही जा रहा है, तो उसमें आप जिस तरफ के नाक से हो रहा है उस तरफ के रिंग फिंगर में बीच वाले जॉइंट पर चारों तरफ येलो कलर से आप कलर कर दें। और आप अभी लगाएंगे और आप एक दो घंटे में उनको देखेंगे कि आराम आ गया और डेली कर लेंगे तो दस पंद्रह दिन के बाद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको ये तीन ब्लैक डॉट लगाने ही पड़ेंगे।
लेकिन कई बार हम देखते हैं कि पेरेंट्स बच्चों का सिर उल्टा यानी कि ऊपर की तरफ कर देते हैं जब उनकी नक्सीर निकलती है, तो is it the right way to do it?
हाँ ठीक है, और बर्फ़ से आप सिकाई भी कर सकते हैं उसकी, तो इससे फ़ायदा तो रहता है, ब्लीडिंग बाहर जैसे रुक जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
एक तो आप जब नीचे करते हैं प्रेशर नीचे की ओर डेवलप होता है तो ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, इसलिए सर को उल्टा रख करके ठीक रहता है।
जी। ओके फाइन। अभी बात करेंगे रीना के साथ जिन्होंने दिल्ली से हमें कॉल किया है। जी Reena, hello, Good afternoon, बताइए।
Good afternoon ma'am. मैम एक्चुअली मुझे Doctor साहब से बात करनी थी।
हम्म।
मैम मुझे ना नेगेटिव थॉट बहुत ज़्यादा आते हैं, रिपीट होके आते रहते हैं और बहुत ज़्यादा डर भी लगता है।
जी।
मतलब मैं कुछ खरीद नहीं पाती, कुछ लेती हूँ तो निगेटिव थॉट आ जाते हैं, कुछ ले नहीं पाती, काम नहीं कर पाती, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मुझे नींद भी नहीं आती रात को, थॉट रिपीट होते रहते हैं और दवाई खाने से भी मुझे डर लगता है।
ओके। हम्म। कितनी उम्र है आपकी? एज कितनी? एज कितनी होगी आपकी?
हाँ मैम मेरी ट्वेंटी सेवन।
27 इयर्स की उम्र में बहुत यंग है अभी ये, और अभी इनके साथ ऐसा हो रहा है कि काफ़ी नेगेटिव थॉट्स चलते रहते हैं और इन्होंने कहा कि इसकी वजह से काफ़ी घबराहट होती है, रात में नींद नहीं आती, तो ये काफ़ी ज़्यादा, अ, मतलब मुझे लग रहा है कि घबराने वाली बात भी है और नहीं भी, तो कैसे सॉल्व करें इसे?
दो दो पॉइंट्स एक ही उंगली में आपको लगाने हैं, राइट इंडेक्स फिंगर में। एक ऊपर वाले जॉइंट पर आप पिंक कलर से दो इस तरीके से लगा लें और ठीक नीचे वाली लाइनिंग में भी इस तरीके से दो दो पिंक डॉट लगा लें। इससे आप देखेंगे जो भय है वो तो कम हो जाएगा धीरे धीरे, लेकिन किसी भी थॉट को आप नेगेटिव ना बोलें।
हम्म।
जो भी थॉट्स आ रहे हैं वो थॉट्स हैं, उनको थॉट के तरीके से लीजिए और आ जाए, आने आ करके जाने दीजिए। आप उसके पीछे पड़ेंगे और लगे रहेंगे तो वो बार बार आएंगे।
हम्म।
तो it is better कि जो थॉट्स आ रहे हैं उनको देखिए, उसमें पॉजिटिविटी खोजिए और खोज करके उसे जाने दीजिए।
हम्म। यस एग्जैक्टली, Doctor Ajay ने बिल्कुल ठीक कहा कि जो नेगेटिव थॉट्स आपको आ रहे हैं उनमें भी कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी छुपी होती है, तो उनकी पॉजिटिविटी को बाहर निकालिए और अच्छे से खुशी के साथ अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाइए। आप देखेंगे कि इन पॉइंट्स के अलावा भी आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी ज़िंदगी में। अभी बात करेंगे एक और कॉलर के साथ, सुनील हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। जी सुनील, हेलो,
हेलो नमस्कार जी मैडम।
नमस्कार, बताइए।
Doctor साहब नमस्कार जी।
नमस्कार।
जी Doctor साहब मेरे चार पाँच साल से हर्निया है जी।
हम्म, बताइए क्या सवाल है आपका? हम्म,
किस जगह का है?
किस जगह पर हर्निया हो रहा है आपको?
मेरे नीचे जांघ में है लेफ्ट हैंड पे।
हम्म, ओके फाइन, आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जरूर कोशिश करेंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद stay tuned and keep watching call for care. Restless legs syndrome आपको जेनेटिकली भी हो सकता है, साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको ऐसी कोई समस्या है या आपके पैरों में काफ़ी दर्द रहता है, क्रीपी इचीनेस होती है, खिंचाव होता है या गुदगुदी होती है, तो आप प्रॉपर रेस्ट लें। उस वक्त ज़्यादा चलने फिरने की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे ब्रेक में जाने से पहले सुनील ने हमसे सवाल किया कि उन्हें हर्निया का प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व कर सकते हैं?
हर्निया के लिए जैसे लेफ्ट साइड में आपने बताया हर्निया है, तो उसके लिए आप एक तो लेफ्ट हैंड में मिडल फिंगर में एक डॉट यहाँ लगा लें लाइट ब्लू कलर का, दूसरा यहाँ लगा लें, तीसरा यहाँ, इस तरीके से लाइट ब्लू लगा दीजिए। एक येलो कलर का डॉट आप यहाँ लगा लीजिए। इसके बाद ऑरेंज कलर से एक ऑरेंज डॉट यहाँ लगा दीजिए और एक यहाँ इस जगह पर, ये जॉइंट पर है, तो ये दो ऑरेंज डॉट हो गया और सामने तीन लाइट ब्लू कलर के डॉट। इसको आप रेगुलर करिए और साथ में आप चाहें तो स्मॉल फिंगर पर लेफ्ट साइड में ही बीच वाले जॉइंट पर एक मेथी की स्ट्रिप एक पेपर टेप में लगा करके इसको प्रेशर देते रहेंगे तो बहुत जल्दी आराम आ जाएगा।
कुछ एक, अ, एसएमएस हमारे पास हैं। सबसे पहला एसएमएस हमें आया है, नाम इन्होंने नहीं दिया, इनकी एज है 37 इयर्स, जानना चाहते हैं कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं, कौन से कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं एंजाइटी और डिप्रेशन से बाहर निकलने के लिए।
एंग्जाइटी, डिप्रेशन, इन सब चीज़ों से बाहर निकलने के लिए, जैसे कि मैंने अभी मेनोपोज वाले में बताया था, मेनोपोजल सिंड्रोम में, तो वो सेम पॉइंट्स आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं कि आप रेड कलर से अपने इंडेक्स फिंगर में दो रेड डॉट यहाँ पर लगा लें और फिर ब्लैक कलर से मिडल फिंगर में दो ब्लैक डॉट यहाँ पर। तो ये चार डॉट अगर ये लगाते रहेंगे तो डिप्रेशन, एंग्जाइटी, इन सब चीज़ों से आप बाहर रहेंगे। एंगर भी जिनको बहुत ज़्यादा आता है वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
चलिए अगला एसएमएस हमारे पास है पुष्पा का वाराणसी से, जो रिंकल्स को कम करने के लिए पॉइंट्स जानना चाहती हैं।
रिंकल्स कम करने के लिए पानी एक तो खूब पिएं आप, पानी कम पीते होंगे, और दूसरा आप अपने स्मॉल फिंगर में दोनों स्मॉल फिंगर के बीच वाले जॉइंट पर आप येलो कलर ज़रूर लगाएं।
हम्म।
रेगुलर इसको येलो कलर से करें। चारों तरफ अगर आप येलो कलर के करके रखते हैं तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे रिंकल्स गायब हो जाएंगे। इससे प्यास भी थोड़ी बढ़ेगी आपकी, और पानी खूब पिए, ठीक हो जाएंगे।
नेक्स्ट और लास्ट एसएमएस हमारे पास है, जब पीरियड्स का टाइम होता है, अंजलि का एसएमएस है, तो पेट के निचले भाग में यानी लोअर एब्डोमेन में काफी पेन होता है।
जिन जिनको भी कभी पीरियड्स के टाइम में लोअर एब्डोमेन में क्रैम्प्स आना या बहुत ज़्यादा पेन होता है तो वो दोनों अंगूठे पर ऊपर वाले जॉइंट पर आप एक मेथी की स्ट्रिप लेकर के बांध दें या कस से किसी से भी प्रेशर करा लें रेगुलर।
हम्म।
तो ये पीरियड्स के दौरान की बात मैं कह रहा हूँ, दोनों हाथों में इस तरीके से प्रेशर जब आप करा लेंगे या मेथी की स्ट्रिप बांध लेंगे तो ये उस वक्त की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
जी।
इसके बाद जब पीरियड्स आपके over हो जाएं तो इसी पर लाइट ब्लू कलर से आप दोनों अंगूठे पे कलर करके रखें। ये 10-15 दिन तक आप कर लेंगे तो पीरियड्स के बाद एक दो पीरियड के बाद आप लगातार 10-15 दिन इसको कर लेंगे, देखेंगे एकदम से आराम आ जाएगा।
चलिए अभी सोनम हमारे साथ फोन लाइन पर बात करेंगे। जी सोनम। हेलो सोनम। सोनम आप लाइन पर हैं? सोनम का संपर्क हमसे टूट चुका है। आज हम बात करें आरएलएस के बारे में यानी रेस्टलेस लेग सिंड्रोम के बारे में, तो कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं जिनसे इससे निजात मिल सके?
एक तो सबसे अच्छा तरीका है कि पैर की उंगलियों को आप इस तरीके से किसी से पकड़ करके ट्विस्ट करा लें, तो this is the best way कि आप अच्छे से इसको जिसको जिस किसी को भी हो तो अच्छे से जो अगर इसको आप ट्विस्ट कर लेंगे तो आराम मिलेगा।
जी। जी। okay. हम्म।
दूसरा है नेल के बॉर्डर पर चारों तरफ रेड कलर से कलर कर लें, तो आप इसको 2-3 घंटे के लिए ये रखें, सारे नेल के बॉर्डर पर रेड कलर से कलर कर लेने पे, और ट्विस्ट भी कराते रहें, तो आप देखेंगे ये प्रॉब्लम एकदम से आपको लगेगा कि आराम आ गया है।
हम्म। जी। हम्म।
उसके बाद एक दो पॉइंट ऐसे हैं जो इंडेक्स फिंगर में है, उस पर आप कलर लगा करके रखिए, एक रेड डॉट यहाँ पर और एक यहाँ पर, ऐसा दोनों इंडेक्स फिंगर में आप लगा करके रखेंगे तो पैर में कैसा भी पेन आ रहा होगा, सिर्फ आरएलएस की बात नहीं, किसी भी तरीके का पैर में पेन हो, जो हिप जॉइंट्स में हो, घुटने में हो, एंकल जॉइंट में हो या टोज में हो, कहीं भी होगा तो वो निकल जाता है इससे।
हम्म। हम्म। तो ये जो आरएलएस है इससे और भी बॉडी पार्ट्स पे इफेक्ट होता है इस दर्द का?
आरएलएस अगर किसी को हो गया है तो बहुत ज़्यादा अगर और बढ़ता है तो ये कभी कभार ऊपर के बाजुओं में भी आ जाता है, इससे ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं आती है।
हम्म। जी। हम्म।
हाँ ये है कि बेचैनी इसमें लगातार बनी रह जाती है, उसका कोई इलाज और कहीं सिस्टम में है नहीं।
जी। हम्म।
तो अगर आप सिर्फ ये जो नर्व के पॉइंट अभी मैंने बताए हैं, ये सारे नर्व के पॉइंट हैं, इसको अगर आप रेगुलर कर लेते हैं तो हाँ, आप भी नहीं कैरी करेंगे और साथ में आपके बच्चे भी आगे इसको नहीं कैरी करेंगे।
हम्म। ओके, बिकॉज़ ये अनुवांशिक भी हो सकता है।
बिल्कुल।
हम देखते हैं कि ज़्यादातर फीमेल्स में आरएलएस का प्रॉब्लम आता है, जो ज़्यादा देर तक खड़ी रहती हैं या घंटों खड़ी रहकर किचन में भी काम करती हैं, घर के हज़ारों काम होते हैं जो वो करती हैं। तो उन्हें अपने लाइफस्टाइल में किस तरह के चेंजेस लाने चाहिए जिससे कि इस प्रॉब्लम से वो दूर हो सकें?
देखिए, चेंजेस लाने की ज़रूरत नहीं है, बस अपना थोड़ा सा और पीछे चले जाएं तो पैर में जैसे पायल पहनते हैं तो वो थोड़ा भारी हो, बिछुआ पहनते हैं तो वो थोड़ा टाइट हो जहाँ भी लगता है, पैर में आलता लगाते थे वो आलता लगा करके रखें।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो ये सारी चीज़ें बहुत साइंटिफिक है, जैसे मैंने भी अभी बताया तो रेड कलर बताया है, तो वो एकदम मेल खाता है।
हम्म। हम्म।
अगर वो लगा करके रखते हैं तो इससे दूर रहेंगे।
हम्म। चलिए Dr.Ajay, आप यहाँ पर आए, आपने बताया कि आरएलएस से कैसे बाहर निकलें, इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
थैंक यू, नमस्कार।